देश में लोकसभा चुनाव 2024 का माहौल है। ऐसे में पहले चरण का मतदान पूरा हो चुका है। अप्रैल को दूसरे चरण के मतदान की प्रक्रिया होनी है। अब सियासी गलियारों में चुनाव प्रचार के दौरान नेता क्या कुछ नहीं कहते, जो सोशल मीडिया पर झट से वायरल हो जाता है। एक बार फिर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कुछ ऐसा बयान दिया है जो काफी दिलचस्प है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे बुधवार को अपने गृह जिले कलबुर्गी पहुँचे थे। उनके दामाद राधाकृष्ण डोडामणि यहाँ से लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं। उनके पक्ष में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए खड़गे ने कलबुर्गी के लोगों से एक भावनात्मक अपील की। कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि आप कांग्रेस पार्टी को भले ही वोट देना नहीं चाहते हो, लेकिन आपको यदि लगता है कि मैंने आपके लिए काम किया है तो कम से कम मेरे अंतिम संस्कार में जरूर शामिल होना। कलबुर्गी के अफजलपुर में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि अगर लोग कांग्रेस प्रत्याशी के लिए वोट नहीं करते हैं तो मैं समझूँगा कि मेरे लिए कलबुर्गी में अब कोई जगह नहीं है। कांग्रेस के राधाकृष्ण डोडामणि के सामने बीजेपी ने मौजूदा सांसद उमेश यादव को चुनावी मैदान में उतारा है। इस सीट पर खड़गे लंबे समय से जीत हासिल करते हुए आ रहे थे, लेकिन उन्हें 2019 के लोकसभा चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। कांग्रेस इस सीट पर फिर से जीतना चाहती है। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि अगर आप इस बार वोट देने से चूक गए, मतलब अपने कांग्रेस उम्मीदवार को वोट नहीं दिया, तो मैं सोचूँगा कि मेरे लिए यहाँ कोई जगह ही नहीं है और मैं आपका दिल नहीं जीत सका। कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा कि भले ही आप कांग्रेस के लिए वोट करें या नहीं करें, लेकिन अगर आपको लगता है कि मैंने कलबुर्गी के लिए कुछ किया है तो मेरे अंतिम संस्कार में जरूर आना। खड़गे इस सीट से 2009 और 2014 में लोकसभा चुनाव जीत चुके हैं। खड़गे ने कहा कि मैं राजनीति के लिए ही पैदा हुआ हूं, चाहे मैं चुनाव लड़ूं या नहीं, मैं इस देश के संविधान और लोकतंत्र को बचाने के लिए अपनी आखिरी सांस तक प्रयास करूँगा। मैं राजनीति से संन्यास नहीं लूँगा। पद से रिटायरमेंट होता है, लेकिन किसी को अपने सिद्धांतों से रिटायर नहीं होना चाहिए। मैं भाजपा और आरएसएस की विचारधारा को हराने के लिए पैदा हुआ हूं, ना कि उनके सामने आत्मसमर्पण करने के लिए। मल्लिकार्जुन 1996 से 1999 तक कर्नाटक विधानसभा में विपक्ष के नेता रहे। वो 2005 से 2008 तक कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भी रहे। खड़गे 1972 से 2008 तक गुरमितकल विधानसभा क्षेत्र से, 2008 से 2009 तक चित्तपुर विधानसभा क्षेत्र से कर्नाटक विधानसभा के सदस्य रहे हैं। उन्होंने अपने अब तक के जीवन काल में 2019 को छोड़कर सभी चुनाव जीते हैं।